विंध्य के व्यंजनों में शुमार सतना का malaikhurchan अब सतना ही नहीं देश प्रदेश में बना रहा है अपनी खास पहचान, जिसके स्वाद का हर कोई दीवाना है। तो सबसे पहले हम khurchan कैसे बनता है इसकी पूरी मेकिंग प्रोसेस को समझते हैं। khurchan बनाने के लिए सबसे पहले लोहे की कढ़ाई ली जाती है, जिसमें एक से दो पाव दूध डालकर चूल्हे में चढ़ाकर धीमी आंच पकाने के लिए रख दिया जाता है। जब दूध पकने के बाद झाग के रूप में ऊपर आता है तब इसे आंच से नीचे उतार लिया जाता है, क्योंकि दूध अगर खौलने लगा तो khurchan की मलाई अच्छे से नहीं बन पाती। वहीं तब तक दूसरी कढ़ाई को उसी प्रोसेस के लिए चूल्हे में रख दिया जाता है और पहली कढ़ाई से बनी मलाई को पतली पट्टी की सहायता से खुरच कर इसकी मलाई बाहर निकालकर परत दर परत ट्रे में जमाया जाता है, जिसके बाद इसमें फ्लेवर ऐड करने के लिए इलायची, केसर या अन्य पसंदीदा फ्लेवर्स शक्कर के चूरे के साथ डाला जाता है, जिसके बाद khurchan बाजार में बेचने और खाने के लिए तैयार हो जाता है।
अभी हम एन एच पचहत्तर पे खड़े हुए हैं और इधर आप दूर दूर तक देख रहे होंगे कि यहाँ पे खुरचनों की दुकानें जो है तो सजी हुई हैं, हर कोई khurchan बेच रहा है। ऐसे ही एक khurchan के छोटे व्यापारी हैं हमारे साथ, त्रिपाठी स्पेशल ताज़ा khurchan. तो क्या नाम है आपका?
हमारा नाम है प्रभु दयाल त्रिपाठी।
त्रिपाठी जी, कब से khurchan बेच रहे हैं त्रिपाठी जी?
हमारे हो गया दो चार साल हो गए हैं बेच।
क्या खास है इस khurchan में कि लोग चाव से खाते हैं?
एक khurchan, एक khurchan में एक खासियत है कि इसको दूध को एक एक पाव पका करके पूरा मलाई की लेयर दर परत बनाई जाती है और शक्कर को पका कर कढ़ाई में और सिलौटी में पीस करके उसको फिर भूरा बनाया जाता है, फिर वो मलाई को डाला जाता है।
शक्कर का पाउडर अगर कहूँ
पाउडर, पाउडर कहिए, थोड़ा थोड़ा करके बना करके देती है।
तो आपने देखा कि ना सिर्फ ये यहाँ की स्थानीय मिठाई बल्कि ये दूर दराज तक ये मिठाई जाती है और यहाँ से निकलने वाले राहगीर, ये एनएच है, अब तो नया रिंग रोड बाईपास बन गया है, तो यहाँ से जो लोग निकलते हैं वो इस मिठाई को लेते हुए निकलते हैं, साथ ही यहाँ पे रुकते हैं, टेस्ट करते हैं और ये मिठाई को लेकर चले जाते हैं। ये मिठाई ही नहीं बल्कि यहाँ एक रोज़गार का बहुत बड़ा साधन है, जहाँ से आसपास के गाँव से अ, कम मात्रा में छोटे-छोटे जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं वो इस मिठाई को बनाते हैं और वहाँ से इकट्ठा करके कुछ लोग यहाँ पर लाकर इन दुकानदारों को देते हैं और ये फिर यहाँ सेलिंग का काम करते हैं। इस तरीके से एक यहाँ पर चेन बनी हुई है जो इस मिठाई को तो बढ़ावा तो दे ही रहे हैं, यहाँ के लोग जायका ले ही रहे हैं, साथ में एक रोजगार का साधन भी बना हुआ है।
डिमांड अच्छी है, अच्छी सेलिंग है इसकी। ये सब दूर दूर तक जाता है, यूपी, MP, Bihar, Chhattisgarh, बहुत दूर दूर तक जाता है।